गुड मॉर्निंग डियर आज 15 नौंबर दैनिक चागरें समपाद किये समय शुरू हो रही है थोड़ी देर में स्टार्ट राफेल सौदे की जाच की मांग करने वाली पुनर विचार याचि का खारिज कर उच्चतम नयाले ने इस सौदे से वो फोर्स सौदे जैसा कुछ खोज निकालने के सातिर इरादों पर तो पानी फेरा ही छल कपट की राजनिती को भी बेनकाब किया यदि उच्चतम नयाले ने इस सौदे में संदे करने का कोई कारण नहीं पाया तो इसका मतलब यही है कि जो लोग इस सौदे को संदिग्द बताने पर तुले थे वे सरकार को बदनाम करने का सुनियोजित अभियान चला रहे थे हलांकी इस अभियान के अगवा राहुल गांधी और उनके साथियों के पास राफेल सौदे में गड़बड़ी का कोई परमान नहीं था फिर भी वे परधान मंत्री को चोर बताने में लगे हुए थे राहुल गांधी की ओर से उचाला गया चोकिदार चोर है का नारा महज खिस्याहट भरी अभद राजनिती का ही परिचायक नहीं था बलकि इसका भी परमान था कि संकिन राजनितिक स्वार्थों के लिए कोई किस हद तक जा सकता है राहुल गांधी ने केवल परधान मंत्री के खिलाब ही अमर्यादित भासा का इस्तेमाल नहीं किया बलकि फ्रांस के साथ राजनित संबंधों को भी चोट पहुँचाई क्या इससे गैर जिम्मेदाराना राजनिती और कोई हो सकती है राहुल गांधी खुद को यही साबित करने के लिए किस तरह छल का सहारा लेने में लगे हुए थे इसका पता इससे चलता है कि वह यह परचारित करने में भी जुटे थे कि उच्चतम नयायाले यह कह रहा है कि प्रधान मंत्री ने चोरी की है भले ही इस स्यासी सरारत के लिए उच्चतम नयायाले ने उनके खिलाप कोई कारेवाई करने की जरूरत न समझी हो लेकिन आखिर वह उस जनता का सामना कैसे करेंगे जिसके समझ वह राफेल सौदे में गड़बरी के हस्यास्पद और मिथ्या दावे किया करते थे यह लज्जा जनक है की राफेल सौदे पर सस्ती और एक तरह से तेश घाती राजनिती तब की गई जब संपरसंग सरकार के नकारापन के कारन भारतिये वायु सेना उद्धक बिबानों के अभाव में बूरी तरह जुज रही थी आखिर किन संकिन स्वार्थों के लिए राष्टिये हीतों की जान भूज कर अंदेखी की गई यह आपराधिक किस्म की राजनिती थी ऐसी ही हरकतों से राजनिती बदनाम होती है अपसोस केवल यह नहीं की बिना किसी सिवूत राहुल गांधी जूट का पहाड खड़ा करने में लगे हुए थे बलकि इस पर भी है कि परसांत भूसन एस्वन्त सिन्हा और अरून सौरी ने उनकी जूट की राजनिती में सहभागी बनना बेहतर समझा समझना कठीन है कि जब उनके पास ऐसे कोई तत थे ही नहीं तो जो राफेल सौदे में गड़वडी को इंगीत करते तब फिर वे क्या हासिल करने के लिए एक जरूरी रच्छा सौदे को संदिग्द बता रहे थे आखिर इससे उन्हें अपयस के अलावा और क्या मिला